नमस्कार, मैं हूं संजय। राजमा की रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पर एक बाउल मैंने राजमा का लिया और ओवरनाइट इनको भिगो लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी तरह से राजमा हमारे फूल चुके हैं। 2 टमाटो लिया है, एक हरी मिर्च लिया है और साथ में थोड़ा सा पालक लिया है मैंने हरियाली के लिए। बहुत ही बेहतर टेस्ट आता है। पालक का प्रयोग आप जरूर करें। बिना प्याज लहसुन की राजमा की दाल है दोस्तों। पैन को आपने थोड़ी देर के लिए फ्री हीट करना है, साथ में मस्टर्ड ऑयल डालना है। मस्टर्ड ऑयल को भी हीट करना है। हींग का प्रयोग करें फ्लेवर के लिए। बे लीफ भी आपने यहाँ पर डालनी है दोस्तों। और साथ में आपने डालना है खड़े मसाले। खड़े मसालों में black cardamom है, ग्रीन कार्डमम है और cinnamon stick है। साथ में कोरिएंडर सीड्स की 1 टेबलस्पून डालें, 2 से 3 रेड चिली डालें, थोड़ी देर के लिए तड़कें। क्यूमिन सीड्स की 1 टेबलस्पून और फेन्यूग्रीक सीड्स भी आपने हाफ टेबलस्पून डालना है। बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। खड़े मसालों का भूने इनको दोस्तों, थोड़ी देर के लिए आपने तड़कना है। फिर आपने टमाटो का प्रयोग करना है दोस्तों। आज हम बिना प्याज लहसुन के राजमा की दाल बना रहे हैं। इसमें हमने टमाटो का प्रयोग किया है। टमाटो को अच्छी तरह से कुक करना है। टोटली ऑयल रिलीज हो जाए टमाटो का तब तक आपने कुक करना है। स्टर करते रहना है बीच बीच में। हल्दी की 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून गरम मसाला और रेड चिली जो नॉर्मल होती है कलर और फ्लेवर के लिए 1 टेबलस्पून डालें। फिर पाउडर मसालों को स्टर करें टमाटो के साथ। बिना प्याज लहसुन की राजमा की रेसिपी आज हम बनाने जा रहे हैं और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बनाकर दूंगा। सॉल्ट की 1 टेबलस्पून आप डालें, स्वादानुसार आप सॉल्ट डाल सकते हैं। सॉल्ट को भी स्टर करें टमाटो के साथ और बहुत ही बेहतर हमारी ग्रेवी लग रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ऑयल बिल्कुल रिलीज हो गया है। तो इस स्टेज में आकर आपने पालक का प्रयोग करना है। पालक हरियाली के लिए हम डाल रहे हैं और इसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है राजमा की दाल में, क्योंकि प्याज लहसुन तो हम डाल नहीं रहे हैं, तो थोड़ा सा स्वाद टेस्ट बढ़ाने के लिए हम पालक का प्रयोग करेंगे दोस्तों। अगर आपके पास अवेलेबल हो तो जरूर इसका प्रयोग करें, नहीं तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर स्टर करें। अब इस स्टेज में आकर आपने बॉईल किए हुए राजमा का प्रयोग कर लेना है। अच्छी तरह से हमारे राजमा बॉईल हो चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं। स्टर करें ग्रेवी के साथ, बहुत ही बेहतर लग रही है हमारी ग्रेवी। और स्टर करें 1-2 मिनट के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कसूरी मेथी का प्रयोग करूंगा मैं। भून कर कसूरी मेथी को क्रश करके आपने डालना है, बहुत ही टेस्ट देगी आपकी राजमा की दाल को दोस्तों। और जो जो मसाले अगर आप खाना नहीं चाहते उनको आप स्किप भी कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देखिए कितनी बेहतर लग रही है राजमा की दाल, बिल्कुल परफेक्ट, बहुत ज़्यादा थिक लग रही है। तो इसमें हम वाटर का प्रयोग भी करेंगे। राजमा को बॉयल किया है तो वाटर हमारे पास बच गया है, उसको मैंने सेव कर लिया था। फिर हम उस वाटर का प्रयोग करेंगे तरी के लिए। थोड़ी देर के लिए इसे बॉईल करेंगे हम और उसके बाद फिर हम इसमें लगा देंगे वाटर। ये राजमा का बॉईल करती बार का पानी है दोस्तों, तो इसी का प्रयोग करूंगा। आप एक्स्ट्रा वाटर भी सादा लगा सकते हैं। और थोड़ी देर स्टर करें, फिर इसे लीड से कवर करना है आपने। 1 से 2 मिनट के लिए लीड से कवर करें।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी बेहतर हमारी राजमा की दाल लग रही है। इसकी थिकनेस आप देखिए दोस्तों, बिना प्याज लहसुन के इतनी बेहतर थिकनेस आई है कि ऐसा लग ही नहीं रहा है कि ये बिना प्याज लहसुन की राजमा की दाल है दोस्तों। बिल्कुल थिक हमारी दाल बनी हुई है और लजीज और स्वादिष्ट भी लग रही है दोस्तों। यहाँ पर आप देखिए, बहुत ही इजी स्टेपों से आप अपने घर में बिना प्याज लहसुन के राजमा की एक स्वादिष्ट दाल बना सकते हैं। अब हमारे राजमा की दाल बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए, तो गर्मा गर्म इसे अब हम सर्व करेंगे दोस्तों। ये देखिए कितनी बेहतर लग रही है ना, बिल्कुल परफेक्ट लग रही है, बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि बिना प्याज लहसुन की राजमा की दाल है दोस्तों। इस रेसिपी को आप एक बार जरूर ट्राई करना अपने घर में, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है दोस्तों। जो जो स्टेप मैंने बताए और बहुत ही सिंपल स्टेप मैंने बताए हुए हैं, उनको फॉलो करके आप अपने घर में बिना प्याज लहसुन के एक बेहतर राजमा की दाल बना सकते हैं। बहुत ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर लिखें दोस्तों। अगर आपको पसंद आई होगी बिना प्याज लहसुन की मेरी राजमा की रेसिपी तो मेरे YouTube channel pahadicooking को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर जरूर करें।